के लिए उनके लिए नोडिफिकेशन है जो कि आज ही रिलीज हुई है कुछी दिर पहले एंटीन रिलीज किया हुआ है लिए नोडिफिकेशन हे है कि इंट्र बइट्वेशन होने वाला था 15 सेप्टेंबर कौ 16 सेप्टेंबर 53 और 24 तो CBT मोड में होने वाला है तो इसमें क्या है? कुछ चेंज किया है चेंज ये किया है कि Day 1 में जो आप जो जो एक्जाम होने वाले थे उनको चेंज कर दिया है Day 3 वाले ग्जामिनेशन से So आपके जो Undergraduate Integrated Course के एक्जामिनेशन होने वाले थे Day 1 को, अब वो होंगे Day 3 को, तो उनको उनसे Interchange कर दिया है अब क्या Change होने के बाद, revise होने के बाद Schedule बन रहा है, तो को 2 shift में होगा Morning shift में होगा और afternoon shift में होगा Morning shift में सुभे 10 बजे से 12 बजे तक होगा और afternoon shift में 3 बजे से 5 बजे तक होगा So Day 1 में ये सारे आपके जो examination होगे, ये सारे paper code है और कौन सा 2 में कौन-कौन से subjects है, 5 में कौन-कौन से program है, 11 में कौन-कौन से होगी हम देख लेंगे Day 2 में ये सारे आप examination होगे, and Day 3 में आपके ये वाले examination होगे तो ये क्या code है, code नीचे पूरा anexer दिया हुआ है, जब आप ये notification पूरा पढ़ोगे, तो आप अपना anexer find out कर सकते हो description में मैं आपको link दी दूँगे उस link से भी आप direct चाओगे, तो आपको मिल जाएगा Day 4 को आपको ये सारे examination होने वाले 4 दिन में आप examination होगा Day 1, Day 2, Day 3, Day 4 ठीक, तो Day 1 को Day 3 से क्या है, एंटर्चेंज क्या है तो एंटर्चेंज करने के बाद में जो revised पूरा schedule है, वो आपके screen पर है यही है पूरा आपका revised schedule आप पूरा इनका मतलब official website पर जाका कि पूरे notice आप जरूर से पढ़ ले ना cuctanta.nic.in यहीं की official website है यहां पर भी, मतलब यहां पर भी जाओगे तो भी मिल जाएगा, इस पर भी मिल जाएगा कुछ अगर doubts है, प्राबलम है तो इस नमर पर call करके पूछ लेना यह toll free number है, helpdesk number है और इनका mail ID है, अब annexure देख लो मतलब हर एक का एक code दिया हुआ है code type का दिया हुआ है Q1 में यह सारे आपके courses है और bio chemistry दुनिया बर की courses है जो भी, तो आप देख लेना कि undergraduate courses, आपके test paper course से according आप match कर लेना और यह सारे codes आपको यहां पे उपर जो mention किया है न 2, 5, 11, 28, 29, 38, 45, 46 जो भी है आपका paper code इन सारे paper code से related आपको नीचे annexure में सारी information मिल जाएगी, तो यह 4-5 page का है 5 page का है पुरा इनका इसको पुरा download करके एक बार देख लेना काफी important है, post graduation paper जो आपके हैं उसको एंटर चेंज किया है, मतलब day 1 से day 3 को एंटर चेंज किया है तो जो examination आपके होने वाले तो shuffle थोड़ा सा किया गया है, काफी important notification है description में मैं पूरी link दे दूँगी वहाँ से जरूर से देख लेना, check कर लेना तयारी अच्छे से करो, all the very best है आप सभी लोगों को, ठीक है इसको अच्छे से आप पूरा डीटेल में इनकी official website पर जाकर के चेक करो so notice इतनी सी है और आज ही थोड़े पर release हुई है कि थोड़ा सा shuffle किया है, entrance test जो भी examination आपके होने वाले है, so all the very best and get success अच्छे से तयारी करो, examination को crack करो चलो, bye